मम्मी पापा अचानक ही दिल्ली छोड़कर पुणे आ बसे। यहाँ का स्कूल और सहेलियाँ राधा को बहुत पसंद आई। दिल्ली पिछली कक्षा की किताबों की तरह पीछे छूट गई। बस एक शारदा आंटी की याद कभी कभी आ जाती थी। दिल्ली से सभी लोग आपसे मिलने आते हैं, बस शारदा आंटी नहीं आती। राधा ने एक रोज माँ से कहा, शारदा आंटी टीचर है और दिनेश मैनेजर, दोनों ही अपने काम छोड़कर कैसे आ सकते हैं। माँ ने बताया। माँ और भी कुछ कहना चाह रही थी लेकिन उससे पहले ही पापा ने राधा को पानी लाने के लिए कहा। वह पानी लेकर आई तो सुना कि पापा कह रहे थे, राधा कि यह बात तुम शारदा को कभी मत बताना। राधा को समझ में नहीं आया कि इसमें न बताने वाली क्या बात थी। जल्दी ही उम्र का वह दौर शुरू हो गया जिसमें किसी को खुद की ही खबर नहीं रहती तो शारदा आंटी को कौन याद करता। मम्मी पापा न जाने कैसे उनके मन की बात समझ लेते थे और उससे कुछ कहने से पहले ही उनकी मनपसंद चीज़ उसे मिल जाती थी। उस की सहेलियाँ उसकी तकदीर से रश्क किया करती। राधा का कॉलेज में अंतिम वर्ष था। मम्मी पापा दोनों चाहते थे कि वह अच्छे नंबरों से पास हो। वह भी जी जान से पढ़ाई में जुटी हुई थी कि दादी के मरने की खबर मिली। दादाजी अपने सबसे छोटे बेटे रमेश और बहू रिया के साथ शिमला में रहते थे। पापा के अन्य भाई बहन भी वहां पहुंचे हुए थे। घर में काफी भीड़ थी। दादी के अंतिम संस्कार के बाद दादाजी ने कहा, सोनी बेटी, तुम्हारी माँ के जो जेवर हैं मैं चाहता हूँ कि वह तुम सब आपस में बांट लो। तुम सबसे बड़ी है इसलिए सबके जाने से पहले तू बराबर का बंटवारा कर दे। रात को जब राधा दादाजी के लिए दूध लेकर गई तो दरवाजे के बाहर ही अपना नाम सुनकर ठिठक गई। दादाजी सोनी बुआ से पूछ रहे थे। तुझे राधा से चिढ़ क्यों है? वह तो बहुत सलीके वाली और प्यारी बच्ची है। मैं राधा में कोई कमी नहीं निकाल रही पिताजी। मैं तो बस यही कह रही हूँ कि माँ के गहने हमारी पुश्तैनी धरोहर है जो सिर्फ माँ के अपने बच्चे को मिलने चाहिए, किसी दूसरे की औलाद को नहीं। माँ के जो भी जेवर अभी भाभी को मिलेंगे वह देर सवेर देगी तो राधा को ही। यह नहीं होना चाहिए। सोनी बुआ समझाने के स्वर में बोली। राधा इसके आगे कुछ सुन नहीं सकी। दूसरे की औलाद शब्द हथौड़ी की तरह उसके दिलो-दिमाग पर प्रहार कर रहा था। उसने चुपचाप लौटकर दूध का गिलास नौकर के हाथ भिजवा दिया और सोचने लगी कि वह किसी दूसरे यानी किसकी औलाद है। दूसरी जगह और इतने लोगों के बीच मम्मी पापा से कुछ पूछना तो मुनासिब नहीं था। तभी रिया चाची उसे ढूंढती हुई आई और बरामदे में पड़ी कुर्सी पर निढाल सी लेटी राधा को देखकर बोली, थक गई न, जा सो जा अब। तभी राधा के दिमाग में आया क्यों न रिया चाची से पूछा जाए। दोनों की उम्र में ज्यादा फर्क न होने के कारण उसकी रिया चाची से बहुत।
बनती थी और पिछले चार पाँच रोज़ से एक साथ काम करते हुए दोनों में दोस्ती सी हो गई थी। आप से कुछ पूछना है चाची, बताएँगी? उसने निवेदन करने के अंदाज़ में कहा। ज़रूर। रिया ने प्यार से से सिर हिलाया। मैं कौन हूँ? राधा इस प्रश्न से चौंक पड़ी। फिर संभल कर बोली, मेरी प्यारी भतीजी। राधा बोली, मगर मैं आपकी असली भतीजी तो नहीं हूँ न? क्योंकि मैं अपने मम्मी पापा की नहीं किसी दूसरे की औलाद। यह तू क्या कह रही है? रिया ने बात काटी। जो भी कह रही हूँ चाची, सही कह रही हूँ। और राधा ने सोनी बुआ और दादाजी के बीच हुई बातचीत दोहरा दी। रिया झल्लाकर बोली, तुम्हारी सोनी बुआ को भी बगैर बवाल मचाए खाना नहीं पचता। उन्होंने कोई बवाल नहीं मचाया चाची, सिर्फ सच्चाई बताई है। पर अगर आप मुझे यह नहीं बताएँगी कि मैं किसकी औलाद हूँ तो बवाल मच सकता है। मैं जो बताऊँगी उस पर तू यकीन करेगी? अगर यकीन नहीं करना होता तो आपसे पूछती ही क्यों? असलियत जानने के बाद मैं मम्मी से पापा से कुछ नहीं पूछूँगी और कम से कम यहाँ तो कतई नहीं। कभी भी और कहीं भी नहीं पूछना बेटे, वरना वे बहुत दुखी होंगे कि शायद उनकी परवरिश में ही कोई कमी रह गई। तुम शारदा और दिनेश की बेटी हो। भाभी और शारदा बचपन की सहेलियाँ हैं। यह स्पष्ट होने पर कि बचपन में हुई किसी दुर्घटना के चलते भाभी कभी माँ नहीं बन सकती। शारदा ने उनकी गोद में तुम्हें डाल दिया था। भाभी और भाई साहब ने तुम्हें शारदा की कभी शिकायत का मौका नहीं दिया हो। राधा ने सहमति से सिर हिलाया। मम्मी पापा से मुझे कोई शिकायत नहीं है लेकिन। शारदा आंटी ने मुझे क्यों और कैसे दे दिया? दोस्ती की खातिर। दोस्ती ममता से ज़्यादा। तभी अंदर से बहुत उत्तेजित स्वर में सुनाई देने लगे। सबसे ऊँचा स्वर पापा का था। मेरे लिए मेरे जीवन की सबसे अमूल्य मेरी बेटी है जिसके लिए मैं दिल्ली से सरकारी नौकरी छोड़कर चला आया। उसके लिए क्या चाँद गहने नहीं छोड़ सकता? मैं कल सवेरे यानी आपके बँटवारे से पहले ही यहाँ से चला जाऊँगा। लेकिन माँ की उठावनी? सोनी बुआ ने पूछा। उसके लिए आप सब हैं न? माँ की अंतिम समय में सेवा कर ली, मेरे लिए यही बहुत है। पापा ने कड़वे स्वर में कहा। जो लोग मेरी बेटी को पराया समझते हो उनके साथ रहना मुझे गवारा नहीं है। रिया ने राधा की ओर देखा और उसने चुपचाप सिर झुका लिया। यह अब नहीं रुकेगा। रोक कर सोनी बुआ तुम बात मत बढ़ाओ। दादाजी का स्वर उभरा। उसी समय भाई साहब राधा को पुकारते हुआ वहाँ आए और उसे इस तरह बाहों में भरकर अपने कमरे में ले गया जैसे कोई राधा को उनसे छीन न ले। कल हम पुणे लौट रहे हैं राधा, सो अब तुम सो जाओ। सुबह जल्दी उठना होगा। जी पापा। राधा ने कहा और चुपचाप बिस्तर पर लेट गई। पापा ने बत्ती बुता दी। कुछ देर के बाद मम्मी का स्वर उभरा, मुझे लगता है इस तरह लौट कर तुम सब की भावनाओं को ठेस पहुँचा रहे हो। सोनी बहनजी ने जिस बेदर्दी से मेरी भावनाओं को कुचला है न, उसके मुकाबले में मेरी ठेस तो बहुत मामूली है। पापा ने तसल्ली से कहा। जो भी मेरी बेटी को नकारेगा उसे मैं कदापि स्वीकार नहीं करूँगा, चाहे वह कोई भी हो। यहाँ तक कि तुम भी। अगली सुबह उन्हें विदा करने को केवल दादाजी, रमेश और रिया ही थे और सब शायद अप्रिय स्थिति से बचने के लिए नींद का बहाना कर के उठे ही नहीं। घर आकर मम्मी पापा अपने कमरे में व्यस्त हो गए और राधा पढ़ाई में। हालांकि राधा को लग रहा था कि पुणे से लौटने के बाद पापा उसे लेकर कुछ ज़्यादा ही पॉजेसिव हो गए हैं, लेकिन वह अपने असली माता पिता से मिलने और यह जानने की बेचैन थी कि उन्होंने उसे अपनी गोद से उठाकर दूसरे की गोद में क्यों डाल दिया।